फ्रेंड्स, ये प्रिंटिंग इफेक्ट वाला टिकटॉक एडिटिंग वीडियो बहुत ही ज़्यादा वायरल हो चुका है और एक दिन के अंदर चार मिलियन से भी ज़्यादा व्यू आ चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी कुछ स्टेप से एडिटिंग करके टिकटॉक पे पोस्ट करके थोड़े बहुत व्यू पा सकते हो। फ्रेंड्स, चैनल पे नहीं आए तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए आपको डाउनलोड करना है पिक्सआर्ट एप्लीकेशन और पिक्सआर्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको नीचे प्लस आइकन वाला सेलेक्ट कर देना, यहाँ पे ऑल फोटो पे चले जाना। ऑल फोटो पे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक फ़ोटो दिया गया है, उसको आपको सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद नीचे एक ऑप्शन दिया गया है टेक्स्ट का, यहाँ पे आपको अपना खुद का टेक्स्ट यानी कोई भी अपना नाम भी लिख सकते हो, यहाँ पे किसी का गर्लफ्रेंड का भी नाम लिख सकते हो, यहाँ पे किसी का भी आप नाम लिख सकते हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने वर्ड टाइप कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे ओके बटन पे आपको क्लिक कर देना है। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद फॉन्ट जो है उसको नीचे लेके ड्रैग कर देना है। उसके बाद जो फॉन्ट फैमिली वहाँ पे आपको मैं दिखा रहा हूँ कि ये वाला फॉन्ट फैमिली आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मैंने सेमी बोल्ड वाला ये फॉन्ट ले लिया। फॉन्ट लेने के बाद आपको इसका कलर भी सेट कर देना है। जो फर्स्ट पैनल है वहाँ रेड कलर का एक कलर सेट कर देना। उसके बाद इसका स्ट्रोक भी मैनेज कर देना है। यहाँ से मैं स्ट्रोक को दे रहा हूँ, स्ट्रोक यहाँ से कलर को मैंने थोड़ा सा ऑफ वाइट कर दिया। उसके बाद इसका ओपेसिटी यानी जो अमाउंट है वो आपको बढ़ा देना है। फ्रेंड्स, यहाँ से फोटो को यानी जो फॉन्ट को थोड़ा सा रोटेट कर देना। उसके बाद चेक बॉक्स का ऑप्शन है, वहाँ से इस फोटो को आप एक्सपोर्ट कर देना है। फिर से चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना और सेव बटन पे जाके इस फोटो को गैलरी में आपको सेव कर देना है। फ्रेंड्स, ये होने के बाद आपको यहाँ से दूसरा स्टेप ओपन होता है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको काइनमास्टर इंस्टॉल करना पड़ेगा। काइनमास्टर को इंस्टॉल करने के बाद प्लस आइकन पर सेलेक्ट कर देना और यहाँ से आपको सेलेक्ट कर देना है नौ सोलह वाला रेशियो। ये सेट करने के बाद इस, आप इसके इंटरफेस में पहुंच जाएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको चले जाना है मीडिया ऑप्शन में। मीडिया में आपको जाना है बैकग्राउंड में और बैकग्राउंड में जाके आपको कोई भी बैकग्राउंड, चाहे वाइट हो या ब्लैक, कोई भी बैकग्राउंड आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद इस फ्रेम को आपको थोड़ा सा स्ट्रेच कर देना है, लेयर के आगे आ जाना है। लेयर में जाने के बाद मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट कर देना और यहाँ से आपको ग्रीन इफेक्ट वाला एक मशीन वाला प्रिंटिंग मशीन वाला एक वीडियो आपको सेलेक्ट कर देना है। इसको फुल स्ट्रेच में करने के बाद आपको इसका क्रोमा की अनेबल करना है। उससे पहले आपको थोड़ा सा दोनों लेयर को मैनेज कर देना है। इसके बाद नीचे वाले लेयर को सेलेक्ट कर देना और सेलेक्ट करने के बाद इसका क्रोमा की ऑप्शन को आपको अनेबल कर देना है। यहाँ से मैं क्रोमा की ऑप्शन को ग्रीन कर दिया। ग्रीन करने के बाद आपको फिर से आगे आ जाना है और आगे आने के बाद आपको यहाँ पे मीडिया ऑप्शन में चले जाना और यहाँ से आपको एक फ़ोटो लेना है जो आपने अभी एक्सपोर्ट किया था पिक्सार्ट से। इसको थोड़ा सा आपको स्ट्रेच कर देना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे नीचे वाली लेयर है वो काफ़ी छोटी और उसको स्ट्रेच कर देना है तीनों लेयर के अकॉर्डिंग। तीनों लेयर को एक अकॉर्डिंग करने के बाद आपको आगे आ जाना है और आगे आने के बाद इस लेयर को थ्री डॉट्स पे क्लिक करके सेंड टू बैक कर देना है। सेंड टू बैक करने के बाद फिर भी ग्रीन इफेक्ट दिख रहा है तो उसके लिए क्रोमा की ऑप्शन को फिर से प्रोग्रेस बार को मैनेज करके इसके क्रोमा की ऑप्शन को अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं वीडियो को प्ले करके दिखा रहा हूँ कि मेरा जो एनिमेशन वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आप भी कुछ इस स्टेप से अपने फ़ोटोज़ इस स्टेप से एडिटिंग करके टिकटॉक पे वीडियो पोस्ट करके थोड़े बहुत व्यू पा सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये मेरा वीडियो काफ़ी अच्छा बना। तो फ्रेंड्स, इसके लिए एक कमेंट तो बनता है और एक सब्सक्राइबर तो आपके लिए बनता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप ये एक्सपोर्ट करने के बाद यहाँ पे जो थ्री डॉट्स दिए गए यानी शेयर वाला ऑप्शन है, इसके बाद यहाँ पे इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर देना। एक्सपोर्ट करने के बाद टिकटॉक आईडी पे पोस्ट कर दीजिए, थोड़े बहुत व्यू आ सकते हैं।